Hello friends, Hind study points पर आपका स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं, Hind Study Points पर आप लोगों को कंप्यूटर से रिलेटेड सभी प्रकार की वीडियोस मिलती रहती हैं। तो उसी सीरीज में आज की वीडियो है एमएस वर्ड से रिलेटेड। जी हाँ, एमएस वर्ड में आप एडवांस तरीके से बिल बुक तैयार कैसे करते हैं, जो आप डिस्प्ले पर देख रहे हैं, ये मैंने एमएस वर्ड में तैयार कर रखी है। इस टाइप की वीडियोस बहुत सारी यूट्यूब पर हैं और इस टाइप का बिल कैसे बनाते हैं उन लोगों ने थंबनेल लगा रखे हैं इस टाइप की वीडियोस के, लेकिन इस टाइप का जब लोगो और इस टाइप का जब बिल बनाने की बात आती है तो उनके वीडियो में कुछ और ही बताया जाता है। तो ये सारी चीज़ मैंने सर्च करने के बाद यूट्यूब पर पहली बार इस टाइप की वीडियो बनाने की कोशिश की है, जिसमें आप लोगों को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताया जाने वाला है कि आप एक एडवांस तरीके से बिल बुक कैसे तैयार करते हैं एमएस वर्ड के अंदर। तो दोस्तों, देर किस बात की, चलिए हम एमएस वर्ड की तरफ चलते हैं। तो आप देखते हैं, यहाँ से आप हम करेंगे कंट्रोल एन, हमने यहाँ से नया पेज ले लिया है, बिल्कुल नया पेज है, देखिए आपके सामने। इस पर सबसे पहले आपको क्या करना है, दो तरीके बता रहा हूँ इसमें, आप लोग उस तरीके पर फॉर्मेट को तैयार कीजिए। सबसे पहले आप इंसर्ट पर क्लिक कीजिए, टेबल पर क्लिक कीजिए, इंसर्ट टेबल पर क्लिक कीजिए, नंबर ऑफ़ कॉलम पाँच रखिए, नंबर ऑफ़ रो भी पाँच रखिए। उसके बाद आप कर दीजिए ऑटो फिट विंडो, इस पर क्लिक करके, सॉरी ऑटो फिट कंटेंट पर क्लिक कर दीजिए और ओके कर दीजिए, या फिर कुछ भी ऑटो रख दीजिए, बस कोई दिक्कत नहीं है। इतना करने के बाद आपको ओके करना है और ओके करते ही जैसा ही आपने ओके किया, आप देख रहे हैं यहाँ पर टेबल बनकर तैयार हो चुकी है। पांच कॉलम हैं और पांच रो हैं। सबसे पहले अब इसमें आपको करना क्या होगा, इसको सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करके इस पॉइंट को नीचे पकड़िए, इतना एरिया लगभग खाली करिए और इतने एरिया को इस तरीके से सिलेक्ट कीजिए और यहाँ से पेज लेआउट पर क्लिक कीजिए, सॉरी टेबल लेआउट पर, और यहाँ से आपको देख रहे हैं आपको मिलेगा मर्ज सेल। जी हाँ, बस आपको मर्ज कर देना है। अब जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है इस टाइप से कैसे लिखेंगे, तो चलिए मैं आपको फिर से बहुत सिंपल और बहुत आसान तरीके से बताने वाला हूँ। यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को लेके आना है लोगो। तो लोगो लेके आने के लिए इंसर्ट पर क्लिक कीजिए, शेप्स पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको एक इस टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक करना होगा और ये ऐसे इस तरीके से इंसर्ट कर लेना होगा। और यहाँ पर आप राइट क्लिक करके, सॉरी राइट मत करें, इंसर्ट पर दोबारा जाएं, पिक्चर्स पर जाएं और डिवाइस पर क्लिक करें और जहाँ भी आपने ये सेव करके रखा हुआ है लोगो जो गूगल डाउनलोड से आप करेंगे, इस पर रख के क्लिक कर दीजिए। तो ये देखिए लोगो आपका आ चुका है। और इस टेक्स्ट बॉक्स को आप शेप्स पर जाके आउटलाइन को नो कर दीजिए। ये देखिए दोस्तों, बहुत आसानी के साथ आपने शेप ऐड कर दिया है। अब इस शेप को क्या करना है ये भी आप थोड़ा समझ लीजिए। उसके बाद आपको लिखना है इस टाइप से। तो इस टाइप से लिखने के लिए सबसे पहले आपको बिल और कैश मेमो लिखना होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने खाली पेज पर जहाँ पर आप बना रहे हैं यहाँ पर क्लिक करेंगे इस टाइप से, इंसर्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर भी टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कर लेंगे इस टाइप से।
एक टेक्स्ट बॉक्स आपने कैसे इंसर्ट करना है ये देखिए। ये टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करने के बाद यहाँ पे आप bill book या कैश मेमो लिख सकते हैं, जैसे हम लोग लिख रहे हैं bill book या फिर कैश मेमो, ठीक है। और कंट्रोल ई से सेंटर करने के बाद इसको चाहो तो बोल्ड कंट्रोल बी से कर सकते हैं। और इस पर आप देख रहे हैं ये लाइन लगी हुई आ रही है, इसको आप आउटलाइन को नो कर दीजिए। बस इतना काम करना था आपको। अब लिखना है यहाँ पर मारुति सुजुकी। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए श्री मोटर्स लिखा है, आप कोई भी अपनी कंपनी का या अपनी दुकान का नाम दे सकते हैं। फ़िलहाल मैं उसको कॉपी करके ही दिखा रहा हूँ बिल्कुल। तो श्री मोटर्स लिखा हुआ है उस पर, तो सेम वैसा ही लिख रहा हूँ मैं। और यहाँ पर इतना सेलेक्ट करने के बाद आपको एक चीज़ और बता दे रहा हूँ, जो ये फ़ॉन्ट यूज़ किया है हमने, ये फ़ॉन्ट यूज़ किया है हमने बालून एक्स्ट्रा बोल्ड जी, ये आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मैं केवल करके दिखा रहा हूँ। अगर आपको फ़ॉन्ट चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, सॉरी, आप पहले मुझसे मांग सकते हैं, उसके बाद मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगा। देखिए दोस्तों बिल्कुल सेम वैसा ही हम लोग बनाते चले जा रहे हैं और इस तरीके से आप इसको बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन या जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। लेकिन यहाँ हमें इसको डायरेक्टली नहीं लिखना है, यहाँ पर भी आपको इंसर्ट पर जाके और टेक्स्ट बॉक्स के अंदर ही लिखना है। ये क्यों लिखना है, ये इसकी बारीकियाँ अभी हम लोग थोड़ा समझ लेंगे। देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर ये लिख दिया है और यहाँ से आप इसको जो ये फिल है इसको नो फिल कर दीजिए और शेप को नो कर दीजिए। ये देखिए दोस्तों आपका बिल्कुल सेम इसके तरह ही बनता हुआ जा रहा है। अब इसके नीचे लिखा हुआ है all cards and motors repairing, तो इसके लिए भी आपको एक इसके नीचे सेम आपको क्या बनाना है, बॉक्स। तो देखिए दोस्तों कैसे बनाना है, यहाँ पर हमने ब्लैक कलर कर लेना है इसके अंदर, यहाँ से फिल, और इसके अंदर जो लिखना है वो लिख दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर इस टाइप से लिखने के बाद इसको लेफ़्ट और सेंटर वगैरह आप जैसा चाहें वैसा बिल्कुल सेंटर में हमने कर दिया है। उसके बाद ठीक आप इस तरीके से देख रहे हैं इसका एड्रेस लिखना है आपको, तो इसका एड्रेस भी आप टेक्स्ट बॉक्स को इंसर्ट करने के बाद ही करेंगे। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर, तो यहाँ देखिए दोस्तों हमने टेक्स्ट बॉक्स के अंदर ही इसको फिल किया है ताकि हम यहाँ इसको कहीं भी एडजस्ट कर सकते हैं, इसलिए हम लोग टेक्स्ट बॉक्स के अंदर लिखते हैं और इसको एडिट भी कर सकते हैं आप कहीं भी, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए दोस्तों हमने बिल्कुल इसके तरह यहाँ पर डिज़ाइन कर दिया है। अब यहाँ पर बिल, डेट और ये कैसे लिखना है ये भी आप देखते चले जाइए। यहाँ पर अब आपको क्या करना है, इस पर आपको इसको यहाँ रखना है और इसको थोड़ा सा नीचे की तरफ ड्रैग करना है ये, और यहाँ पर रख के डेट, अब यहाँ फ़ॉन्ट आपको चेंज करना पड़ेगा। जो आपका फ़ॉन्ट यूज़ कर रहे हैं वो नॉर्मल हम एरियल वगैरह यूज़ कर सकते हैं, एरियल ब्लैक या टाइम्स न्यू रोमन। तो आपको अब बस यहाँ पर डेट लिखना है इतना लंबा नहीं, सॉरी, डेट, और टैब बटन दबाते हुए यहाँ पर आपको जाना है स्पेस दे के, और यहाँ आपको लिखना है जो भी यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है डेट और बिल, तो डेट यहाँ पर जा नहीं जाएगी, डेट जाएगी यहाँ पर और यहाँ जाएगी बिल। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें आप लोगों ने एडजस्ट करके लिख लिख लेना है बहुत आसानी के साथ। यहाँ पर बिल्कुल बराबर बराबर ही देना है ताकि अच्छा लगे आपका बिल। उस उसके बाद आपको इस लाइन को रख के यहाँ रख लेना है ताकि दूर दूर लगे। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको बनाना है अब इनकी हेडिंग्स। जैसे आपने यहाँ देखी इनकी हेडिंग्स कैसे बनाना है, ऐसा नंबर, डिस्क्रिप्शन, रेट और अमाउंट्स। तो अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पर पकड़ना है और यहाँ पर इसको छोटा करना है, इसको यहाँ पर छोटा करना है और इसको यहाँ पर छोटा करना है। बस इतना करने के बाद अब आपको क्या करना होगा, ये भी चीज़ें आप क्लियर करते चले जाइए। उसके बाद आपको यहाँ रखना है कर्सर और नीचे की तरफ ड्रैग कर देना है। वीडियो ज़्यादा लंबा ना करते हुए बहुत आसानी के साथ आप इस काम को प्रैक्टिस करके देख लीजिए। अगर कहीं प्रॉब्लम आए तो मुझसे पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर एस आर नंबर हमें लिखना है बहुत आसानी के साथ, डिस्क्रिप्शन और टैब बटन दबाते हुए यहाँ हमारा क्या लिखा हुआ है यहाँ देख लेते हैं। यहाँ रेट है, अमाउंट है, यहाँ रेट है। और यहाँ दोस्तों एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, यहाँ अमाउंट जो है वो ऊपर वाले बॉक्सों में लिखा डबल है। तो यहाँ आप टेबल लेआउट पर क्लिक कीजिए, ड्रॉ पर क्लिक कीजिए, यहाँ से एक लाइन इस तरीके से ड्रैग कर लीजिए और यहाँ इरेजर पर क्लिक करके ये वाली ऊपर वाली लाइन जो है कट कर दीजिए। बस आपको इस पर क्लिक करके हटा देना है इरेजर और यहाँ लिख देना है अमाउंट। और उसके बाद नीचे वाली यहाँ पर क्लिक करके आपको लिखना है रेट और यहाँ लिखना है पैसा। बस इतना लिखने के बाद देखिए दोस्तों हमारा इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर क्लिक करके कंट्रोल ई और कंट्रोल सी से बिल्कुल बीच में ले लेना है। अगर आपको अपनी बोल्ड स्टाइल रखना है तो ये बोल्ड स्टाइल कर दीजिए। इतना करने के बाद आप देखिए बिल्कुल सेम टू सेम हम बनाते हुए चले जा रहे हैं। उसके ठीक नीचे देख रहे हैं आप, यहाँ टोटल का है और यहाँ उसके बाद नीचे है, तो टोटल कैसे लिखना है ये भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पर आपके सामने है ये वाला और यहाँ इतना बड़ा, ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना है और यहाँ रखते हैं बड़ा करके। तो यहाँ आपको लिखना है टोटल और यहाँ पर आपको जो चाहे वो दे दीजिए। फ़िलहाल अभी हमें यहाँ पर देखिए इस टाइप से ही बनाते हुए चलना है, तो टोटल यहाँ लेना होगा, तो टोटल हमें यहाँ पर लेना है और यहाँ पर हमें अभी कुछ नहीं लेना है, इसको खाली रखना है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं टोटल लेने के बाद आपको यहाँ पर जो भी आपका रेट वगैरह हो वो दे सकते हैं। यहाँ पर आपको इसको पूरा खाली करना है सिलेक्ट करते हुए इरेज़र पर क्लिक करके या फिर मर्ज करके भी कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने बिल्कुल खाली कर दिया है। यहाँ रूल्स और रेगुलेशन जो भी आपको लेना है वो ले लीजिए। फ़िलहाल अभी हम लोग लिख देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम रूल्स वगैरह जो भी हैं, हमारे कंडीशंस वगैरह वो लिख लेते हैं और यहाँ हमने लिख दी हैं। उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पर जो ये है इसको भी आपको किस तरीके से लिखना है ये आप देख लीजिए। हमने यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स ले रखा है और यहाँ से इसका स्टाइल वगैरह जो भी सिग्नेचर हैं आप वो ले सकते हैं नॉर्मल तरीके से। अब आप देखेंगे कि हमारा पूरा तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर अगर आपको कुछ और लिखना है या कोई भी चीज़ इंसर्ट करना है तो आप देख सकते हैं बहुत आसानी के साथ। तो दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि हमने पूरा बिल तैयार कर दिया है। आप देखें हमने दूसरा भी बिल इसी तरीके से तैयार किया था और यहाँ पर आप देखें तीसरा बिल वो भी हमने बिल्कुल इसी तरीके से तैयार किया था। आपको ये file जो हमने बनाई है ये भी प्रैक्टिकल के लिए बिल्कुल फ्री में हम बिना पासवर्ड के आपको देंगे। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में रहेगा ताकि आप लोग इसका बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर पाएँ। फ़िलहाल अभी आप हम इसमें एक कुछ एडिटिंग करके भी दिखा देते हैं आपको। हम यहाँ लिखते हैं Hind Study Point. देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर बहुत आसानी के साथ यहाँ पर काम करना भी शुरू कर दिया है और यहाँ से हमने इसका कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं, क्योंकि वीडियो हमने ज़्यादा लंबा नहीं करना है तो यहाँ इस तरीके से हम यहाँ पर कोट्स वगैरह दे सकते हैं। तो तो इस तरीके से आप पूरा अपना बिल बना सकते हैं कोई भी कंपनी का। यहाँ पर हम अपना लोगो वगैरह ऐड कर सकते हैं, तो आपको पता ही है लोगो किस तरीके से इंसर्ट पर क्लिक करके, पिक्चर्स पर क्लिक करके, इंसर्ट पर क्लिक करके और यहाँ से लोगो आप दे सकते हैं। फ़िलहाल अभी हम आपको अपने कंप्यूटर का इसको चेंज किया है तो आप समझ सकते हैं कि हम लोग किस तरीके से लोगो देने वाले हैं। बिल्कुल आसान है, बहुत ही बिल्कुल सिंपल है। बस आपका लोगो अगर इंसर्ट होने के बाद बड़ा आता है तो बिहाइंड टेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए उसको और यहाँ से इसको ड्रैग करते हुए बिल्कुल छोटा कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है आएगी आपको। ये देखिए दोस्तों बहुत आसानी के साथ हमने इस पर क्लिक कर दिया और यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ बॉक्स आ रहा है, इस पर क्लिक करके बैक में क्लिक कर देना है।
और यहाँ से इसको फ्रंट टेक्स्ट पर क्लिक करना है, यहाँ पर बिहाइंड फ्रंट, बस इस तरीके से आप देखिए हमारा लोगो भी एडजस्ट हो जाएगा। देखिए आपको बिल बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और अगर आपको अब भी कोई प्रॉब्लम आती है अपना किसी भी तरीके का एमएस वर्ड में बिल बनाने में, तो आप बिला झिझक मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मुझे आपको बताने में बहुत ज़्यादा खुशी महसूस होती है और मैं चाहता हूं कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा सीखें और एक्सपर्ट बने कंप्यूटर के फील्ड में। अगर कोई भी प्रॉब्लम आए तो मुझे बिला झिझक कभी भी याद कर सकते हैं, कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपकी प्रॉब्लम की सॉल्यूशन की वीडियो भी मैं लेकर आते रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, अब हमें दीजिएगा इजाज़त और वीडियो शेयर कीजिएगा ताकि आप लोगों को और बहुत सारे लोगों को इसका लाभ मिल सके। और जी हाँ, आपसे बस एक गुजारिश है कि चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।